नमस्कार बच्चों, आज हम पाठ पाँच बहादुर दोस्त कहानी को पढ़ेंगे। बहादुर का अर्थ होता है निडर, साहसी दोस्त, मित्र। तो इस कहानी को पहले पढ़ेंगे, फिर समझेंगे, फिर जो है इसके कठिन शब्दों के नीचे हम अंडरलाइन लगाएँगे, जैसे कि मैं हमने लगाए हुए हैं इस बुक में। तो ये देखिए, चलिए इस कहानी को हम पढ़ते हैं और साथ में जहाँ जहाँ कठिन शब्द आएँगे हम उन कठिन शब्दों के अर्थ भी मैं तुम्हें बताती हुई चलूँगी। तो चलिए पढ़ते हैं। दीपक का छठा जन्मदिन था। अम्मा उसके लिए हलवा और पूरी बना रही थी। वह बार बार सोचता, पता नहीं पिताजी मेरे लिए क्या लाएंगे। शाम को पिताजी आए। दीपक के हाथ में एक छोटी सी टोकरी थमाई। बोले, यह रहा तुम्हारा उपहार। उपहार भेंट है ना, गिफ्ट जिसको बोलते हैं आप। टोकरी में एक छोटा सा भूरे रंग का पिल्ला था। पिल्ला बच्चा, कुत्ते का बच्चा को पिल्ला बोलते हैं। उसे देख दीपक बहुत खुश हुआ। वह अम्मा से बोला, देखो अम्मा, कितना सुंदर सा पिल्ला है, मैं तो इसका नाम लालू रखूँगा। दीपक लालू को बहुत चाहता था और लालू भी हमेशा दीपक के पीछे पीछे रहता। रात को लालू दीपक के पलंग के नीचे सो जाता। पलंग, चारपाई, खाट। कुछ ही दिनों में लालू खूब मोटा और बड़ा हो गया। एक रात की बात है, अचानक लालू के गुर्राने से दीपक जाग गया। गुर्राना यानी कि गुस्से करने से आवाज़ निकालने लगा लालू। लालू कौन था? कुत्ता है ना। गुर्राने लगा, हम्म, ऐसी आवाज़ निकालने लगा, हम्म हम्म, गुस्से में जो आवाज़ निकालते हैं। तो गुर्राने से दीपक जाग गया। उसने देखा लालू जोर जोर से अपने मुंह से उसकी रजाई खींच रहा है। क्या हुआ लालू, क्या हुआ? दीपक चिल्लाया। दीपक ने देखा एक चोर बगल में बगल में तो पोटली दबाए दरवाजे से भाग रहा है। बगल में यानी कि कांच में, है ना, कांच में। दीपक ने जल्दी से टॉर्च उठाई। वह चोर चोर चिल्लाता हुआ बाहर आ गया। नेक्स्ट पेज पे आ जाइए।
चोर ने दीपक और लालू को आते देखा तो वह घबरा गया। वह दौड़कर झट से घर के सामने एक पेड़ पर चढ़ गया। इतनी देर में दीपक की अम्मा और पिताजी भी दौड़ते हुए वहाँ आ पहुँचे। शोर सुनकर दीपक के पड़ोसी पुलिस वालों को अपने साथ ले आए। पुलिस वालों ने चोर को नीचे उतरवाया। उससे पोटली लेकर दीपक के पिताजी को वापस की। जाते जाते सिपाहियों ने दीपक की पीठ थपथपाई। पीठ थपथपाई यहाँ पर मुहावरा है कि उसको शाबाशी दी। वे बोले, शाबाश, तुमने और तुम्हारे कुत्ते ने तो कमाल कर दिया। उस दिन से दीपक और लालू और भी पक्के दोस्त बन गए। तो देखो बच्चों, कितनी अच्छी कहानी है और इस कहानी को लिखने वाले किसने लिखी है? विनीत कोल ने। ये नाम है, लेखक है जिन्होंने इस कविता, इस कहानी को सॉरी लिखा है और बताया है कि किस तरह से बहादुर दोस्त कैसे काम आते हैं। निडर जो दोस्त होते हैं, जो बहादुर दोस्त होते हैं, वो अपने दोस्त की कैसे मदद करते हैं। तो यहाँ पर जो है, अब मैं तुम्हें इस कहानी का अर्थ समझाती हुई जा रही हूँ, कहानी को समझा रही हूँ। अभी हमने पढ़ा, हमने थोड़ी सी रीडिंग की जिससे कि हमें पढ़ना आ गया, उच्चारण का हमें पता चल गया, साथ में हमें ये भी पता चला कि इस कहानी में क्या कुछ है। अब मैं तुम्हें समझा रही हूँ कहानी, सब बच्चे ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। दीपक का छठा जन्मदिन था कि दीपक का छठा जन्मदिन था, उसके मम्मी ने हलवा और पूरी भी बना रखी, बना रही थी उसकी मम्मी। आपने देखा होगा कि आपका भी जब बर्थडे आता है, जन्मदिन आता है तो मम्मी बहुत सारे पकवान बनाती है। बर्थडे वाले दिन आपके लिए केक भी बनाएगी, आपके लिए पूरी और हलवा बनता है, तरह तरह की जो आपको चीज़ें स्वाद लगती है उनको बनाया जाता है। वह बार बार सोचता, पता नहीं पिताजी मेरे लिए क्या लाएंगे। अब फिर क्या बच्चों को जो है हमेशा अपने जन्मदिन के ऊपर एक उम्मीद होती है कि मुझे गिफ्ट मिलेगा, उपहार मिलेगा, पता नहीं पिताजी मेरे लिए क्या लाएंगे। इसी प्रकार से ये भी सोच रहा है। कौन सोच रहा है? दीपक, कि पता नहीं पिताजी मेरे लिए क्या लाएंगे। तो अब शाम हुई, शाम को पिताजी आए, दीपक के हाथ में एक छोटी सी टोकरी उन्होंने पकड़ा दी, थमाना यानी कि पकड़ा दी, और बोला कि ये तुम्हारा उपहार है बेटे, ये लो। टोकरी में एक छोटा सा भूरे रंग का कुत्ते का बच्चा था, पिल्ला था।
उसे देखकर दीपक बहुत खुश हुआ कि उसे तो बहुत अच्छा लगता था। अक्सर देखा गया है कि बच्चों को कुत्ते के छोटे छोटे पिल्ले जो होते हैं, बच्चे जो होते हैं, उनसे बड़ा लगाव होता है। उनको अगर घर में ले आओ तो वो सारा दिन उन्हीं के साथ खेलते रहते हैं। इसी तरह से दीपक भी जो है ना, कुत्ते के भूरे रंग के बच्चे को देखकर बड़ा खुश हुआ। वह अम्मा से बोला, देखो मामा, कितना सुंदर सा पिल्ला है, मैं तो इसका नाम लालू रखूँगा। और आपने भी जैसे आपने उन, उसके कुत्ते का नाम जो है, कुछ ना कुछ कुत्ते के बच्चे का नाम रखते हो, इसी तरह से दीपक ने अपने कुत्ते का क्या नाम रखा? लालू रख दिया। अब दीपक लालू को बहुत प्यार करता था, बहुत हमेशा उसके दीपक भी जो है, उस दीपक लालू को प्यार करता और जो लालू था वो भी हमेशा दीपक के पीछे पीछे दौड़ता रहता था। रात को लालू दीपक के पलंग के नीचे ही सो जाता था। फिर इतना प्यार होता है, आपने देखा होगा कि जो डॉगी होता है वो बड़ा वफादार पशु माना जाता है कि ये बहुत, सॉरी पशु नहीं जानवर है ना, कुत्ता क्या है, जानवर है। तो ये जो पिल्ला है इसका लालू दोस्त बन गया अब दीपक का, तो ये इसको बहुत प्यार करता है और इसके साथ साथ ही रहता है हमेशा और उसकी ही चारपाई के नीचे सो जाता है। कुछ ही दिनों में लालू खूब मोटा और बड़ा हो गया। अब खा खा के जो है दीपक खूब से खूब खिलाता और वो मोटा हट्टा कट्टा हो गया। एक रात की बात है कि अचानक लालू के गुर्राने से दीपक जाग गया। लालू जो है गुस्सा कर रहा था, गुर्र की आवाज़ निकाल रहा था, गुर्र हम्म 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 ऐसी आवाज़। उसने देखा लालू जोर जोर से मुंह से उसकी रजाई भी खींच रहा है। कि अब लालू ने पूछा उससे, क्या हुआ लालू, क्या हुआ? तो दीपक चिल्लाया। दीपक ने देखा कि एक चोर बगल में कांच में जो है एक पोटली दबाए दरवाजे की तरफ भाग रहा है। दीपक ने जल्दी से टॉर्च उठाई, क्योंकि अंधेरे में दिखाई नहीं देता ना, तो उसने टॉर्च उठाई। वह चोर चोर चिल्लाता हुआ बाहर आ गया। अब दीपक ने चोर को, दीपक चोर ने दीपक और लालू को आते हुए देख लिया। वह घबरा गया कि ओहो, इन्होंने तो मुझे देख लिया, पकड़ लेंगे अब मुझे। वह दौड़कर झट से घर के सामने एक पेड़ था उसके ऊपर चढ़ गया। इतनी देर में दीपक की अम्मा भी, मम्मी, अम्मा किसको बोलते हैं, माँ को बोलते हैं, पिताजी और अम्मा दौड़कर वहाँ पर आ गई शोर सुनकर। दीपक के पड़ोसी भी पुलिस वालों को अपने साथ ले आए। अब क्या था, जब शोर शोर चोर चोर की आवाज़ लगाई तो जो पड़ोसी थे वो भी दौड़कर वहाँ पर उनके घर आ गए और वो पुलिस को भी ले आए थे अपने साथ।
पुलिस वालों ने चोर को नीचे उतरवाया और उसने पोटली लेकर दीपक के पिताजी को वापस की। जाते जाते सिपाहियों ने उसकी पीठ को थपथपाया, उसे शाबाशी दी और तुमने और तुम्हारे कुत्ते ने तो कमाल कर दिया कि तुमने उस दिन से दीपक और लालू और भी पक्के दोस्त बन गए। इस प्रकार से ये कहानी आप बच्चों सबको समझ आई होगी और आपने इस कहानी को पढ़ा भी होगा। तो ये जो कहानी है, ये हमें बहुत सारी शिक्षा देती है कि एक तो हमें ये बताती है कि जानवर जो है किस प्रकार से वफादार होते हैं। जो कुत्ते को सबसे वफादार माना जाता है। कुत्ता जो है हमारे बहुत काम आता है है ना, बहुत हमारी रक्षा करता है, चोरों से भी बचाता है, दुश्मनों से भी बचाता है और साथ में घर में किसी को आने भी नहीं दे, देता, घर की रखवाली भी करता है। तो ये सबसे वफादार जो है जानवर कहलाता है। तो यहाँ पर बताया कि जो पक्के दोस्त होते हैं वो अपने दोस्त की हर तरह से मदद करते हैं। तो यहाँ अब आप देखेंगे कि यहाँ पर बहुत सारे कठिन ये कठिन शब्द हैं जिनके नीचे हमने अंडरलाइन किए, तो आप भी करेंगे। सबसे पहले बहादुर के नीचे अंडरलाइन कीजिए बच्चों, दोस्त के नीचे अंडरलाइन करेंगे, फिर जन्मदिन, थमाई के नीचे अंडरलाइन करेंगे, उपहार के नीचे अंडरलाइन करेंगे, पिल्ला के नीचे अंडरलाइन करेंगे, फिर अचानक, गुर्राने, खूब, रज़ाई, खींच, चिल्लाया, दरवाजे, टॉर्च। नेक्स्ट पेज पर आ जाइए। घबरा, दौड़कर, पड़ोसी, पुलिस, शोर, उतरवाया, सिपाहियों, थपथपाई, शाबाश। इन शब्दों के नीचे आपने अंडरलाइन करना है। प्यारे बच्चों, सबसे पहली बात तो यह है कि आपने इन शब्दों को अच्छे से ध्यान से अंडरलाइन किया होगा और फिर साथ साथ में देखा होगा कि ये शब्द जो है आपको बोलने भी आ गए हैं। जब आपकी मैम ने आपको बोलकर बताया, इसका उच्चारण बताया, तो आपने ध्यान पूर्वक सुना होगा, तो आपको इसको बोलना भी आया। साथ में कठिन शब्दों के अर्थ जो कि मैं तुम्हें बताती हुई चली गई तो आपको शब्दों के अर्थ भी अच्छी तरह से पता चल गए। तो अब आप सब बच्चों ने ध्यान देना है कि सबसे पहले आपने इन शब्दों को अपनी नोटबुक में उतार लेना है, लिख लेना है, फिर इन शब्दों का अभ्यास करना है लिखने का, श्रुतलेख का। तो आप जितना ज़्यादा इसको पढ़ोगे उतनी ही आपकी अशुद्धियाँ जो है कम हो जाएंगी। पढ़ने के बाद आपने इसको लिखना है। एक बार आपकी गलती होती है, दूसरी बार आपको फिर इसे इसका अभ्यास करना है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपने खुद ही अपने आप चेक करनी है, अपनी गलतियों को देखना है कि किस तरह से आपने कौन कौन सी गलतियाँ की है, उनको ईमानदारी से आपने उनको चेक करने के बाद आपने उनके अशुद्धियों को तीन तीन बार लिख कर भी देखोगे आप नोटबुक में, अपनी कॉपी में जो है लिख कर देखोगे, जिससे कि अशुद्धियाँ जो हैं आपकी शुद्ध हो सके, अशुद्धियाँ ख़त्म हो जाएंगी, शुद्ध हो जाएगा शब्द आपका। तो इससे आप।